खबर बिहार से है जहां भागलपुर नगर निगम में नगर आयुक्त के खिलाफ मेर सीमा शाह ने पार्शदों के साथ मिलकर मोर्चा खुल दिया है एक बैठक के दौरान मेर और पार्शदों ने नगर आयुक्त का विरोध करने का फैसला किया बैटक के बाद मेहन ने कहा कि जब से नगर आयूप ताई हैं सिर्फ अपने आवास में ही रहती हैं कभी-कभी ही ओफिस में आती हैं नगर आयूप ना तो जनता की सुनती हैं ना किसी जनप्रतिनी धीकी कि जनता करेशान हैं साथ में सारे पार्षान को भी तांकित ने रहती हैं क्योंकि आइसा प्रफ पार्षान कर भीजा होना चाहिए जब से लॉक्डाउन पुरू हुआ है परना के लेकर इस श्रीव आवास पही राती आवास के क्या करती है पता नहीं आप धून किजे अब कोई काम ने करती है एक समय तक को फिर्व नहीं होती है साथ में कि परोना में इतना खर्च हुआ उसका पर इक हिसाब ना तो अस्तारी समयत्य में पास किया है ना बोट की बातन ही पास किया है हम लोग सारे पास साथ एक हो के धजना परदब करने से यारे है कि कुराना का ने बड़ा गोटेला हुआ पड़ा गोटेला हुआ है हम को सारा हिजाब दे दिया जाए कि आप कहा से इनक समय आपको जो हिसा है वाच लाग हो ये कचा से आप इसमें पास कितना पावर है पास कि पिखा रहे हैं कि मानने जाए आपको जोड़ी हिसाब सब्सक्राइब देखे लगातार पारसदों के द्वारा नगराहिवत महदय को सबी समस्याओं से अफगत कराया जा रहा है सफाई करमचारी जो पूरी मनदारी से पूरे करोना काल में दिन रात एक करकर काम कर रहे हैं वो सफाई करमचारी जब जनप्रतींदी के पास आते हैं और ये बात कहते हैं कि हमको अभी तक भुक्तान नहीं किया जा रहा है, समय पर हमको भुक्तान नहीं होता है, जो वाडो में समवेदा काम कर रहे हैं, जो रोड नाले का निर्मान कर रहे हैं, जब हम लोग उस पर मुझना की उमीद हम नगराय। उससे कैसे कर सकते हैं, जब वो सफाई करमचारी का भुक्तान समय पर नहीं करें, समवेदा का भुक्तान समय पर नहीं करें, डंपिंग ग्राउंड जो हम लोगों ने लिया, वहां कूड़ा डंप करने का काम नहीं करें, वहां के लिए मानने मुखमंत्री मौदे से निमेदन करता हूं कि जिस तरीके से करोना काल में स्वास्त विभाग में थोड़ी सी भी लचन नमस्ता पाई गयों मानने मुखमंत्री को लगा कि हमारी और सरकार की जो है वो 26 धुलमिल हो रही है तो उन्होंने तीन प्रधान सचीव को बदलने यहां पर तो सालों साल से नगर आयुक कर रहे हैं हम लोग लगातार पत्राचार कर रहे हैं और यदि हमारी बात पर विस्वास नहीं है तो आपके सामने स्वक्ष्टा सर्वेक्षन की रिपोर्ट भी आ गई है कि गंदगी में चोथे नंबर अस्थान पर हम लोग है तो ऐ जोड़ा पत्राचार के उपर एसे आपके पास संसाथनों की कमी रही या इक्षाशच सक्ति की कमी रही कि काम नहीं करा पाए जब हमारे अकाउंट में 20-30s करोड रखा वा है उसके बाद हमारे पास लाइख रुपया देने के लिए सफाई करम्चारी नहीं है उसके बाद बाट की बैट्र बिना पासदों के संग्यान में बिना क्रेज अमिति के संग्यान में दिए बीना लाखोगों करूडो रूपए साबुन के नाम पर सरेटाइजर सरे अशन singles कर्श कर देना उसका कोई हिजाब नहीं देना में यह सही लाकने के बावजूत तो ऐसी पर किए पारियाले में और आवास में रहना है तो हम लोग आपके आवार बैठने का काम करेंगे अब आप आपने आवास पर ही रही जाए इस तरीक की चाहूँआ ऐंगे और कल भी काम करने माले पुर्ध कार्षे करेंगे जब जब ऐसे पनाविकारी सुस्त रविया पनाने का काम करेंगे और सहर के विकास करने का काम करेंगे हम सब एक मत पर होकर उनका विरोध्दर्च करेंगे कि इसको लोग लंबे समय तक जब तक हमारी 5-6 मांगे हैं उन मांगों को जब तक पूरा नहीं कर दे तब तक हम लोग इसका विरोध्दर्च करते रहेंगे हम लोग को सो समय पर सभी सफाई करम चारी और समय दुकों का भुक्तान चाहिए हम लोग को जन प्रतिनिदी को कोई भी समस्या हो रही है तो किससे हमारी का हैं रहरे हैं कि सभी इंस फॉन नधा सकती हैं किसी को अधिकरित करें कि कि उससे बात करने चारी हृष फास की जिन जनकी बहाली अभी कोई है जो नियम विरूद है चाहे जलकल साका में चाहे अन जगहों पर उसको पार्दरशीता के साथ सामने रखे जनता को यह बताने का काम करें कितना रुपय का अपने से अपने से बाटी और इसके लिए आपने कहां परमीशन लिया बोर्ड की बैठक में इसको क्यों लाने एंसिट्यूट एडमिशन ओपन रेजिस्ट्रेशन के लिए कॉल करें 9560464170